इस मूवी में बाप और बेटे को एक ही लेडी से प्यार हो जाता है और इस प्यार के चक्कर में बेटा कुछ इस तरह से फस्ता है जैसे आगे को आप पीछे खाई दोनों तरफ आफ़त आई साइमन नाम का लड़का अपनी गर्फेंड के साथ अपने पेरेंट से दूर रहता है साइमन और उसकी गर्फेंड फैबीन एक कार्टून आर्टिस्ट है और ये आर्टिस्ट नेचर की वज़े से अपनी फैमिली से दूर रहते हैं क्योंकि इनकी फैमिली मैं सब के सब डॉक मिलने जा रहा हैं अपने डैड के बर्ट डे पर वो अपने डैड और मॉम से मिलता हैं और वो देखता हैं कि उसकी फैमिली के बहुत सारे मेंबर वहाँ पे आये हुए हैं लेकिन साइमन की नजर एक लेडी पे जाती हैं जिसको वो पैचान नहीं पाता थोड़ी देर बाद म जब उस लेडी को वो अपने फादर के साथ इन्वाल देखता हैं तो वो पूचता हैं कि ये कौन हैं तो उसको पता चलता हैं कि ये लेडी उसके डॉक्टर फादर की सेक्रेटरी हैं दरसल साइमन के डैड एक साइकेट्रिस्ट है और ये लेडी उनकी नई सेक्रेटरी हैं साइमन के डैड की इन हरकतों के बारे में उनकी family को कोई problem नहीं था कि साइमन के डैड अपने patients के साथ affair रखते हैं और पुराने patients को ही अपनी secretary में बदल देते हैं और उनसे affairs चलाते हैं साइमन की mom को इस बात से बहुत hurt होता था कि साधी सुदा होने के बावजूद भी उसका husband अपने patients और अपनी secretary से affair रखता है लेकिन वो कुछ नहीं कर सकती क्योंकि वो खोद Simon के dad Dr. Carl के नीचे काम करती है इसलिए Simon की mom को मन मार के भी Simon के dad के साथ रहना पड़ता है वो अपनी साधी को बचाने की खोसिस करती है Simon की mom Simon को बताती है कि मेरी साधी तूटने के कगार पे हैं तुमारे dad ने एक नई secretary रखी है और secretary का नाम है sonia अब वो sonia के साथ holiday पे जा रहे हैं तो मेरी साधी तूटना definite है क्योंकि ये sonia तुमारे dad से साधी करके रहीगी तो Simon अपनी mom को कहता है कि इसमें मैं क्या कर सकता है वो कहती है कि clinic में तुम मेरा काम करना तो मैं free हो जाऊंगी और तुमारे dad के साथ holiday पे मैं चली जाऊंगी ताकि मैं अपनी साधी को बचा सके अब Simon को अपनी मा पे काफी तरस आता है और वो अपने dad के clinic में काम करने के लिए तयार हो जाता है ताकि उसके mom dad की साधी बच सके अब Simon के dad बिना मन से ही सही लेकिन अपनी wife को holiday पर ले जाने के लिए राजी हो जाते हैं और अपनी secretary शोनिया को Simon के साथ काम करने के लिए कुछ दिन अकेला छोड़ देते हैं इन दोनों के चले जाने के बाद में Simon के dad Dr. Karl की secretary शोनिया Simon को कहती है कि अगर तुम नहीं आये होते अगर तुमने अपनी मदर का काम अपने हाथ में नहीं लिया होता तो तुमारे dad के साथ मैं holiday पे जाती और हमारा relationship थोड़ा strong हो जाता तुम हमारे बीच में क्यों कूद पड़े हो इस बात पे Simon कहता है कि तुम मेरे dad की हरकतों को नहीं जानती हो क्या उनके past relationship के बारे में तुमें पता नहीं है क्या उनकी बहुत सारी girl friends रह चुकी है और उनकी ये आदत है सोनिया कुछ देश सोचती है और Simon को घर के अंदर आके कहती है कि तुमें हमारे relationship के बारे में कुछ नहीं पता है तुमारे father और मैं काफी गहरे relationship में है तुम अपने ideas अपने पास में ही रखो साइमन को अब लगा कि सच में ही सोनिया उसके डैड से काफी close relationship में है और वो निरास होके वहाँ से चला जाता है अगले दिन साइमन सोनिया को नीचे किसी से बाते करते हुए सुनता है और सोनिया कह रही है कि देखो तुमारी तो एक family है तुमारे तो बच्चे भी हैं मेरे पास कुछ नहीं है मेरा time waste मत करो साइमन को पता था कि उसके डैड holiday पे जाने के बावजूद भी सोनिया से बाते कर रहे हैं साइमन और सोनिया को यहाँ पर ये काम दिया गया था कि उसके डैड की जितनी भी video clips, cassettes, जिसमें उसके interviews और lectures थे उन lectures को text form में convert करना था जो की काफी boring काम था lecture को सुनके उनके text लिखना साइमन के साथ साथ सोनिया को भी काफी boring लगता था सोनिया emotional होके साइमन को कहती हैं कि तुमारे डैड मुझे अपनी girlfriend मानते हैं वो openly मुझे प्यार का इजहार करते हैं और मुझे यहाँ पे अकेला छोड़के तुमारी mom के साथ holiday पर चले गए हैं और वो थोड़ा emotional हो जाती हैं और रोने लगती हैं क्योंकि वो life में settled नहीं थी उसको भी एक family चाहिए थी जो वो साइमन के डैड के साथ holiday पर जाकर उससे साधी करके बनाने वाली थी लेकिन साइमन के आ जाने की वज़े से अब उसका plan चौपट हो गया है साइमन को भी लगा कि उसके डैड कर तो गलत ही रहे हैं तो साइमन सोनिया को console करने की कोसिस करता है और उसको tissue paper देता है सोनिया साइमन के गले लगे जोड़ जोड़ से रोने लगती हैं और काफी emotional हो जाती हैं वो इतनी ज़्यादा emotional हो गई हैं कि अब वो साइमन को emotional outbrush में kiss करने लगी हैं लेकिन जल्दी इन दोनों को realize हो जाता हैं कि ये दोनों क्या कर रहे हैं और अब साइमन यहां से दूर हट जाता हैं और बाहर जाके ये सोचने लगता हैं कि वो ये क्या कर रहा हैं उसकी मॉम ने उसको यहाँ पर काम करने के लिए इसलिए रखा कि वो शोनिया को उसके डैट से दूर रख सके लेकिन अब वो खुद सोनिया के close हो रहा हैं वो अपनी फैमिली के complex network में अब वस्ता ही जा रहा हैं क्योंकि उसकी girlfriend उसको कहती हैं कि हमारा cartoon festival दो हपते बाद में ह हैं तुम कौन सा काम लेके बैठ गए हो हम आर्टिस्ट हैं और हमें हमारा काम करना चाहिए अब साइमन अपनी girlfriend और अपने मा को किये हुए वादे के बीच में कुछ ऐसा फसा कि ना तो वो अपनी girlfriend को छोड़ सकता है और ना ही अपने मा के किये हुए वादे को तोड़ सकत जैसे सोनिया के लिए ये एक नॉर्मल सी बात हो तो साइमन कहता है कि इसके बारे में मेरे डैड को मत बताना तो सोनिया कहती है कि मैंने अल्लेडी बता दिया है कि मैं तुम्हारे पीछे किसी लड़के के साथ इंगेजड हूँ लेकिन ये नहीं बताया कि वो लड़का तुम हो मैंने इसलिए बताया कि उनका हॉलिडे खराब हो जाए साइमन को भी लगा कि कहां फस गए यार तो वो सोनिया के जाने के बारे में और जानकारी इकटा करने की कोसिस करने लगा क्योंकि सोनिया उसके डैड की एक्स पेसेंट थी इसलिए वो सोनिया की फाइल निकालता है और वो पढ़ता है कि सोनिया सुसाइडल टेंडेंसी की पेसेंट थी जिसका ट्रीटमेंट उसके डैड ने किया था और वो सोनिया की पूरी फाइल पढ़ लेता है अगले दिन ये बात सोनिया को पता चल जाती हैं कि उसकी पेसेंट वाली फाइल जो की डॉक्टर और पेसेंट के बीच में confidential होती हैं वो साइमन ने पढ़ ली हैं अब सोनिया अपनी फाइल ढूंड रही हैं वो नहीं चाहती थी कि उसकी सुसाइडल टेंडेंसी के बारे में कोई और जाने वो साइमन को कहती हैं कि तुम मेरी फाइल मुझे दे दो साइमन उसको फाइल निकाल के दे देता हैं सोनिया emotionally रोते हुए कहती हैं कि तुमें हमारी private information नहीं पढ़नी चाहिए थी तुमारे इस behavior की वज़े से मैं तुमारे उपर case कर सकती हूं सोनिया साइमन क को अपनी file देना नहीं चाती लेकिन साइमन उस file को खीसता हैं तो सोनिया उसकी तरफ मुड़ जाती हैं और सोनिया फिर से एक बार साइमन को किस करने लग जाती हैं और इस बार साइमन भी अपने आपको नहीं रोक पाता और वो भी सोनिया के साथ involved हो जाता हैं कुछ moments के ब परने वाले लोग आये हैं और वो सोनिया को कुछ इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं साइमन अपने आपको अंदर के रूम के दरवाजे के पीछे छुपा लेता हैं इन लोगों के जाने के बाद में सोनिया और साइमन दोनों नीचे के रूम में चले जाते हैं साइमन को समझ नहीं आ रहा कि वो क्या करें वो जो कर रहा हैं वो सही है या गलत हैं उसकी मॉम ने उसके डैड को सोनिया से दूर रखने के लिए ये सब करने को कहा था लेकिन अब वो खुद सोनिया के एट्रेक्शन में ऐसा फसा हैं कि वो चाहा कर भी अब यहां से जा नहीं सकता साइमन सोनिया के साथ थोड़ी देर बैट के बाहर के कमरे में बात करना चाता है लेकिन सोनिया को कुछ जादा ही जल्दबाजी थी वो अंदर वाले रूम में जाके साइमन को अपनी तरफ एटरक्ट करती है और इन दोनों के भीच में एक पैशिनेट लव मोमेंट बन जाता हैं इन टिमेट होने के बाद मैं सोनिया साइमन को कहती हैं कि तुमें मैं घर छोड़ दूँगी तुम मेरे साथ चलो साइमन उसके साथ कार में जाता है और सोनिया उसको अपने घर के पास छोड़ देती हैं सोनिया साइमन को कहती हैं कि कभी मेरे घर पर भी आओ साइमन उस की girlfriend उसके किसी friend आर्टिस्ट के साथ बैठी है और सायद lunch के लिए आई हैं वो उसको पूचता हैं कि तुम यहाँ पे क्या कर रही हो तो वो कहती हैं कि मैं comedy festival की तैयारी कर रही हूँ तुम तो अपने mom और dad के काम में busy हो मुझे किसी का तो साथ चाहिए ना फिर भी साइमन की girlfriend फैबीन साइमन को किस करती हैं और वो कहती हैं कि तुम जल्दी से वापस काम पे लोट आओ लेकिन साइमन को अब ऐसा लगने लगा कि उसकी girlfriend फैबीन का affair उसके friend के साथ चलने लगा है और उसके मन के अंदर सक्का बीच पैदा हो गया है तो साइमन इन दोनों का पीछा करता है और वो देखता है कि उसकी गर्ल फ्रेंड उसके नए आर्टिस्ट फ्रेंड के साथ कार्टून फेस्टिवल की तैयारी में पुरी तरह से जुटी हुई है साइमन फैबीन को कहता है कि तुम तो बड़ी जल्दी बदल गई तुमने तो अपना फ्रेंड बहुत जल्दी बदल दिया तो वो कहती है कि दो हफते के अंदर-अंदर कार्टून फेस्टिवल स्टार्ट होने वाला है मुझे कोई तो चाहिए था जिसके साथ मैं इस फेस्टिवल की तयारी कर सकूँ क्योंकि मैं काफी महीनों से इस फेस्टिवल की तयारी कर रही हूँ तुम तो अपने मॉम डेट के काम में बिजी हो गए हो मुझे किसी का तो साथ चाहिए न साइमन अपनी गल्फेंड को छोड़ना नहीं चाता अभी उसकी मॉम का फोन आता है और वो कहती है कि प्लीज थोड़े दिन तक और मैनेज कर लेना हम यहाँ पर दोनों अच्छे से हॉलिडे इंजॉई कर रहे हैं प्लीज मेरे लिए तुम काम मत छोड़ना अब साइमन पूरी तरह से कन्फ्यूज था कि वो करे तो क्या करे साइमन उसी रात अपनी गल्फेंड के साथ नाइट क्लब में जाता है जहाँ पर ये दोनों काफी इंजॉई करते हैं लेकिन साइमन के मन में उथल पुतल मची हुई थी और काफी देर सोचने के बाद में ये डिसाइड करता है कि वो अपनी गल्फेंड को सोनिया के साथ हुए रिलेशन के बारे में बता देगा और वो फाइनली अपनी गल्फेंड को कहता है कि वो सोनिया के साथ इंटिमेट हुआ था ये सुनके फैबीन को बहुत बड़ा धक्का लगा और फिर वो वहाँ से चली जाती हैं थोड़ी देर बाद में साइमन को सोनिया का मैसेज आता है कि आज सैटर्डे हैं अगर तुम फ्री हो तो तुम मेरे घर पे आ सकते हूं साइमन अब सोनिया के घर पे चला जाता हैं वो देखता हैं कि सोनिया अकेली फ्लैट में रह रही हैं वो सोनिया के पास जाता हैं और थोड़ी बाते करने के बाद में ये दोनों स्क्रिस करने लगते हैं और इंटिमेट होते हैं सोनिया साइमन को डिनर सर्व करती हैं डिनर टेबल पर ये दोनों एक दूसरे से काफी बाते करते हैं जिसकी वज़े से ये काफी क्लोज आ जाते हैं अगले दिन सुबह जब साइमन उठता है तो वो देखता हैं कि शोनिया मार्केट से कुछ लेने के लिए जा चुकी है और वो देखता हैं कि उस फ्लैट में उसके डैड और उसकी गल्फेंड शोनिया की एक तस्वीर रखी हुई है उसको ये समझ में आ जाता है कि ये फ्लैट उसके डैड नहीं सोनिया को दिया है तब ही वो देखता है कि उसके डैड हॉलिडे इंजॉई करके वापस आ चुके हैं उसके डैड सोनिया के घर में साइमन को देखके थोड़े सौक हो जाते हैं तो वो साइमन को पूछते हैं कि तुम यहां पे क्या कर रहे हो पर साइमन उल्टा अपने डैड से पूछता है कि आप यहां पे क्या कर रहे हैं तो उसका डैड उसको बताता है कि यह मेरा ही फ्लेट है और मैं यहां पे एक बुक लेने आया हूँ वो कहते हैं कि क्या तुम्हें पता हैं कि सोनिया को एक बेबी चाहिए, सोनिया मेरे साथ इसलिए रिलेशन में हैं कि उसको एक बेबी चाहिए, और वो कहता है कि मेरी तो अल्रेडी वैसेक टॉमी हो चुकी है, मेरी नस्बंदी हो चुकी है, मैं सोनिया को बेबी नहीं दे सक मैं तो सिर्फ उसके साथ ऐसे ही रिलेशनसिप में हूँ। तभी हम देखते हैं कि सोनिया मार्केट से वापस आ चुकी हैं। साइमन के डैड सोनिया से बात करना चाते हैं लेकिन सोनिया इस वज़े से दुखी थी कि उसके डैड उसको हॉलिडे पे लेके नहीं गए और वो सामने ही साइमन को किस करती हैं और पूछती हैं कि बेबी तुमें अच्छे से नीनद आई क्या। सिर्फ साइमन के डैड को जलाना चाती थी और इसके बाद में साइमन के चहरे पे एक अजीब सी मुसकान आ जाती हैं। साइमन का डैड थोड़ा कन्फ्यूज हो जाता हैं और वो कहता है कि मेरे लिए तुम दोनों का रिलेशन कोई बड़ी बात नहीं है, मैं तो दूसरी गल्फरेंड बना लूँगा, लेकिन प्लीज तुम अपनी मॉम को समझा देना कि तुम सोनिया के साथ रिलेशन्शिप में हो, ये कहके साइमन का डैड वहाँ से चला जाता है लेकिन उसकी मॉम ये मानने को तयार नहीं थी, कि उसका बेटा भी उसकी सौतन के प्यार में पढ़ गया है, अब दोनों मा बेटे मिलके यहाँ पे रोने लगते हैं, लेकिन अब पस्ताए क्या हो जब चिडिया चुक गई खेत, पानी तो कुछ बचा नहीं हाथ में आ बेबी चाहिए था, उसको फ्लैट तो साइमन के डैड ने दे ही दिया था, अब उसको एक बेबी भी मिल गया है, और प्यार करने के लिए अब साइमन तो है ही, तो वो सोच रही हैं कि उसको एक complete family मिल चुकी है, वो डॉक्टर काल के यहीं पे काम करती रहेगी, वो अपना बेबी साइमन के हाथ में देती है, साइमन उसको देखके थोड़ी देर के लिए खुस होता है, लेकिन वो अभी fully confused है कि उसकी life के साथ हुआ क्या, उसकी life जो एक साल पहले अपनी girlfriend के साथ well settled थी, वो अपनी family network में कुछ ऐसा फसा कि आगे कुआ, पीछे खाई, दोनों आफ़त आई, और इसी के साथ ये movie end हो जाती है, movie का explanation अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को like कीजेगा, हमारे channel को subscribe कीजेगा and thank you for watching